नमस्कार, मेरा नाम अमन है, स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस बेहतरीन और शानदार वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कुछ स्टूडेंट की प्रॉब्लम्स होती हैं और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं। इन प्रॉब्लम्स की वजह से आपका रिजल्ट, आपका स्कोर प्यारे बच्चों खराब होता है। Problem क्या है कि आपको नींद बहुत आती है, ठीक है, सबसे ज्यादा नींद आती है। जब भी किताब उठाते हो ना, नींद पहले आ जाती है, ठीक है, पढ़ाई बाद में, नींद पहले आती है। दूसरी Problem है कि आपका padhai me man ही नहीं लगता है। तीसरी Problem है कि आपका ध्यान भटकता है। बाय दफे कभी कभार आप बैठ गए लेके कॉपी ना, तो आपका ध्यान भटकने लगता है, यहां वहां जाने लगता है, यानी कि आप कंसंट्रेट होकर के पढ़ाई नहीं कर पाते हो। जब आप पढ़ाई करने के लिए बैठते हो तो नींद आती है। इन सभी का सॉल्यूशन आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो प्यारे बच्चों, वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने दोस्तों के पास जरूर से जरूर शेयर कर दीजिएगा। तू हंस, तू मुस्कुरा और तू रोना कम कर दे। तू हंस, तू मुस्कुरा और तू रोना कम कर दे। जिंदा है तू अगर, कि जिंदा है तू अगर तो जिंदगी की नाक में दम कर दे। प्यारे बच्चों, अगर आप जिंदा है ना तो जिंदा रहने का कुछ सबूत दीजिए ना, अच्छे से पढ़िए ना, मेहनत करिए ना। क्यों नहीं करते हैं? सबसे बड़ी Problem पहली आ जाती है कि आपको नींद बहुत आती है। जब भी आप कॉपी खोलेंगे नींद आएगी, और जब आपको नींद आए ना, नींद आए ना तो कॉपी को अपने साइड में रखना, चुपचाप लेट के सो लेना, ठीक है। नींद को हटाना नहीं कि तुम हटा रहे हो, मत हटाना उसे। एक घंटे सो लेना, दो घंटे सो लेना, लेकिन जब दो घंटे के बाद उठना ना प्यारे बच्चों, उठना ना, तो उठने के तुरंत बाद ही वो बगल की जो रखी है ना किताबें, उन किताबों को उठा करके पढ़ने लगना, ठीक है। नींद आए तो मैं सोने के लिए नहीं मना कर रहा हूं, सो लो। रात में तुम पूरा सो लो भाई, सात आठ घंटे आराम से सो, सात घंटे सो लो, आठ घंटे सो लो, और ज्यादा सोना है दस घंटे सो लो, लेकिन जब पढ़ने के टाइम में नींद नहीं आनी चाहिए। और अगर पढ़ने के टाइम में नींद आ रही है ना, तो सबसे पहले अपनी नींद कंप्लीट कर लो और उसके बाद पढ़ाई करो, ठीक है। क्योंकि आप सिर्फ एक बार में सिर्फ एक ही काम कर सकते हैं, या तो आप सो सकते हैं या तो आप पढ़ सकते हैं। यदि आप पढ़ने के लिए बस ऐसे बैठे हैं और नींद आ रही है तो इसका मतलब आप दिखावा कर रहे हैं, आप पढ़ नहीं रहे हैं। और आप बड़े हो गए हैं, आपको दिखावा नहीं करना है। अगर आप दिखावा कर रहे हैं ना तो सोचो कल के आपकी जिंदगी खराब होगी ना, जिंदगी बर्बाद होगी ना, स्कोर खराब होगा ना, रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा ना, तो उसके जिम्मेदार तुम होगे, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमको लेनी होगी कि हाँ मेरी वजह से, मेरी वजह से, मेरी कमियों की वजह से मेरा रिजल्ट, मेरा स्कोर खराब हुआ। इसलिए देखो, सबसे पहली चीज है कि अगर जब भी तुम्हें नींद आती है ना, सो लो भाई। मैं तो कहता हूं सो लो आराम से, ठीक है। जब जब मेरे को भी नींद आती है ना तो मैं पहले सो लेता हूं, लेकिन किताब बगल में ही रखता हूं। जब मैं सो के उठता हूं ना, कोई काम नहीं करता। सो के उठने के तुरंत बाद ना तुरंत बाद सीधे पढ़ाई, सीधे याद करने लगता हूं। तो प्यारे बच्चों ये फॉर्मूला याद रखना कि जब हम सो के उठते हैं ना, तुरंत उठते हैं, जब उस समय जो चीजें हम पढ़ लेते हैं ना वो हमें बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाती हैं। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि अगर पढ़ते वक्त नींद आ रही है तो सो लीजिए, लेकिन उसके तुरंत उठने के बाद कुछ और काम मत करिए, क्योंकि आपका मन कहेगा, जब आप सो के उठोगे तो आपका मन कहेगा कि चलो चलो थोड़ा सा कुछ खाना खा लेते हैं, कुछ टहल लेते हैं, कुछ और कर लेते हैं, यहाँ घूम लेते हैं, दोस्तों के साथ मिल लेते हैं। तो अपने मन को बोलिएगा कि नहीं, अभी मैं सो सो कर उठा हूं, अब मेरे को क्या करना है, पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है। ठीक है। दूसरी चीज आती है कि पढ़ाई में मन नहीं लगता है। आखिरकार पढ़ाई में मन आपका क्यों नहीं लगता है? देखो हर सब्जेक्ट ना, हर सब्जेक्ट प्यारे बच्चों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट के साथ हर सब्जेक्ट आपका इंटरेस्टिंग है, ठीक है, हर सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग है। पढ़ाई में मन ना लगने का पहला रीजन, सबसे बड़ा रीजन आपका टीचर हो सकता है, जो आपको पढ़ा रहा है वो हो सकता है, क्योंकि हर सब्जेक्ट, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो जो है बायोलॉजी हो, सभी सब्जेक्ट आपके इंटरेस्टिंग होते हैं। और अगर वो सब्जेक्ट आपको इंटरेस्टिंग नहीं लग रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप सही जगह पर नहीं हैं। जैसे आप हमारी हम लोगों की बात करें targetboard twelfth की, तो आप लोग को पता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इतने बेहतरीन तरीके से समझाते हैं कि एक ही बार में समझ आ जाता है, ठीक है। बच्चे एकदम खुश हो जाते हैं कि बस भैया ऐसे ही तो पढ़ना था हमको, ठीक है। इसलिए सबसे पहले उस सब्जेक्ट को हमें इंटरेस्टिंग बनाना होगा। और बाय दफे कभी कभी होता है कि हमारे पास टीचर्स नहीं मिल पाते हैं, अच्छे टीचर नहीं है, तो हम लोग आपके लिए खड़े हैं ना, हमेशा से खड़े हैं, वो भी बेस्ट फैकल्टी के साथ, ठीक है। तो इसलिए अगर कोई भी सब्जेक्ट आपको समझ में नहीं आता है, बोरिंग महसूस होता है, तो यकीन मानो वो आपका टीचर नहीं अच्छा है, ठीक है, टीचर नहीं अच्छा है। और दूसरा रीजन ये भी हो सकता है, अब पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी टीचर पे ही मत डाल देना कि वाह हमारा टीचर नहीं अच्छा अब हम पढ़ेंगे नहीं, ठीक है। ये मूर्खता की बहुत बड़ी निशानी होती है, टीचर नहीं अच्छा है। और दूसरा रीजन ये है कि आप भी नहीं पढ़ रहे हो, आप भी थोड़ा सा एफर्ट नहीं डाल रहे हो। अगर आप एफर्ट डाल दोगे ना थोड़ा सा, चीजें समझ आने लगेंगी, ठीक है। टीचर्स आपको पढ़ाएगा, समझाएगा, ठीक है, लेकिन जो एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने होंगे, जो मेहनत करना होगा ना, जो याद करना होगा ना, वो आपको खुद को करना होगा। इसलिए यकीन यकीन मानो, जब तक तुम खुद से मेहनत नहीं करोगे ना, तब तक सफलता चल के तुम्हारे पास नहीं आएगी, ठीक है। और किसी के पास भी सफलता चल के नहीं चली जाती है कि सफलता जा रही है कि चली गई, आ जाओ आ जाओ भैया मैं सफलता हूं तुम्हारे पास आ जाऊंगी, नहीं आएगी। तुमको खुद जाना होगा, ठीक है, तुमको खुद मेहनत करके पहुंचना होगा, ठीक है। इसके बाद आता है कि ध्यान भटकता है।
अधिकतर बच्चों का ये प्रश्न रहता है कि जब हम पढ़ाई करते हैं, अभी हम फिजिक्स पढ़ने वाले हैं तो हमारा केमिस्ट्री पढ़ने का मन करता है, अभी हम केमिस्ट्री खोलेंगे तो बायोलॉजी पढ़ने का मन करता है, फिर बायोलॉजी पढ़ेंगे तो फिर हमको कुछ और पढ़ने का मन करता है। ऐसे होता है ना, ध्यान भटकता है। या फिर तुम पढ़ने के लिए बैठे, ठीक है, तुम फिजिक्स मान मान लो तुम बायोलॉजी खोले, ठीक है, बायोलॉजी खोल के बैठे, अब तुमको तुम्हारी कॉलेज वाली उसकी याद आने लगी है ना, फिर तुम उसकी याद में एक लेटर लिखने लगे, बायोलॉजी की बुक खड़ी है बगल में कि भैया मुझे पढ़ ले, कई बार बोल चुकी कि भैया मुझे पढ़ लो, काहे लिए खोल के बैठा दिए हो हमको, पढ़ लो, लेकिन तुम्हारा ध्यान लेटर लिखने में है, उसकी याद में खोए हुए हो, पता नहीं क्या बनाए जा रहे हो, ठीक है। तो ध्यान किसका है भाई? ध्यान तो आपका है ना, ध्यान तो आपका है ना। अगर ध्यान नहीं लग रहा है ना तो इसका मतलब ये है कि आप जो सब्जेक्ट को खोल के बैठे हो ना, उस सब्जेक्ट में कोई इंटरेस्ट आपका है ही नहीं है, ठीक है। कोई इंटरेस्ट, कोई रस जिसे कहते हैं ना, रस ना होना, नीरस होना, ठीक है, नीरस होना, कोई रस ही नहीं है भाई। जब उसमें रस नहीं होगा तो कहां से तुम्हारा ध्यान लगेगा? नहीं लगेगा। दो घंटे की मूवी, तीन घंटे की मूवी चला दूं ना, आराम से देखोगे, ठीक है, खाना भी नहीं दूंगा ना तो चुपचाप बैठ के देखते रहोगे, मजा आती रहेगी, अरे वाह भैया मजा आ गया आपने, है ना, मूवी दिखा दी, बिल्कुल मतलब दिल खुश हो गया। तब आपको ध्यान लगाने की जरूरत नहीं है, ध्यान ऑटोमेटिक लग गया। अपने दोस्तों के साथ मार्केट की तरफ घूमना होगा ना, मूवी देखने जाना होगा ना, तब मैं नहीं आके बोलूंगा कि भैया ध्यान से अपने दोस्तों के पास चले जाओ, तुम्हारे दोस्त तुम्हें याद कर रहे हैं, पार्टी करने के लिए बुला रहे हैं। कुछ नहीं, कुछ नहीं करना है, तुम ऑटोमेटिक गए, चले गए, घूम रहे हो, मूवी देख रहे हो, टहल रहे हो, खा पी रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हारा ध्यान लगा हुआ है। फोन में एक एक घंटे चैट करने के लिए, दो दो घंटे, तीन तीन घंटे चैट करने के लिए मैं आपको मोटिवेशन देने तो नहीं आता कि भैया बहुत पढ़ते हो, अब पढ़ाई कम कर दो, थोड़ा सा बात भी कर लिया करो, थोड़ा सा चैटिया भी लिया करो, कॉल पे बतिया भी लिया करो। इसके लिए तो मोटिवेशन देने नहीं आता हूं, वो तो ऑटोमेटिक तुम लोग कर लेते हो। लेकिन जब बात पढ़ने की आ जाती है, जब आप पढ़ने की आ जाती है, ये देखो जैसे, तो उसी समय आपका मन, आपका ध्यान, आपकी नींद सब कुछ आने लगती है। तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेनी पड़ेगी, ठीक है। ये आपका ध्यान है, कल के फ्यूचर खराब होगा तो आपका होगा, हमारा नहीं होगा, ठीक है, और किसी का नहीं होगा, आपके पेरेंट्स का नहीं होगा, आपके टीचर्स का नहीं होगा, आपका फ्यूचर खराब होगा, आप यहां वहां टहल रहे होगे। इसलिए अगर ध्यान भटकता है ना तो ध्यान को बता दो, ध्यान को बता दो कि भटको नहीं, अभी जो काम करने का टाइम है ना वो काम कर लो। अभी अभी जो मेन काम है वो मेन काम है पढ़ना, ठीक है, मेन काम है आपको पढ़ना, तो अभी पढ़ाई कर लो, ठीक है। जब बात करने का टाइम आएगा तो बात भी कर लेना, एग्जाम होने के बाद छुट्टी मिलती है, बात भी कर लेना, मस्ती भी कर लेना, घूम लेना, टहल लेना, मूवी देख लेना, किसी दूसरे स्टेट में जाके घूम आना, ठीक है। लेकिन अभी पढ़ने का टाइम है, अभी पढ़ लो। और अगर अभी तुम ऐसा नहीं करोगे तो यकीन मानो हमेशा भटकते रह जाओगे। अगर तुम्हारा आज पढ़ाई में ध्यान भटक रहा है ना, तो याद रखना पूरा जीवन भटकते रह जाओगे। फिर उस समय अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेना। आप लोगों से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Wish you all the best, thank you.